नमस्कार, आपके तारे में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं Praveen Mishra. आइए जानते हैं आज क्या है आपके तारे का संदेश आपके नाम, बताएंगे आपकी राशि के अनुसार। और आज के उपाय में होगा आपके लिए बहुत ही खास उपाय। तो जल्दी से शुरू करते हैं कार्यक्रम। सबसे पहले बात आज के पंचांग की। 2 अगस्त 2023 दिन बुधवार, श्रावण मास चल रहा है, कृष्ण पक्ष है, प्रतिपदा तिथि है और श्रवण नक्षत्र रहेगा आज दोपहर बारह बजकर अट्ठावन मिनट तक, फिर धनिष्ठा नक्षत्र प्रारंभ हो जाएगा। चंद्रमा मकर राशि में रहेंगे रात को ग्यारह बजकर छब्बीस मिनट तक, फिर कुंभ राशि में प्रवेश कर जाएंगे। भगवान सूर्य कर्क राशि में विराजमान है। आज विजय मुहूर्त का समय होगा दोपहर दो बजकर बयालीस मिनट से दोपहर तीन बजकर छत्तीस मिनट तक। जो भी महत्वपूर्ण काम करना है आप विजय मुहूर्त में करेंगे तो कार्यों के सफल होने की संभावना ज्यादा रहेगी। राहु काल का समय होगा दोपहर बारह बजकर सत्ताईस मिनट से दोपहर दो बजकर आठ मिनट तक। राहु काल शुभ नहीं माना जाता है, इसलिए राहु काल में कोई भी जरूरी काम ना करें। दिशाशूल है उत्तर दिशा, तो उत्तर दिशा की ओर लंबी दूरी की यात्रा ना करें। चलिए शुरू करते हैं आपका राशिफल। सबसे पहले बात मेष राशि की। अचानक कोई अच्छी खबर मेष राशि वालों को प्राप्त होगी। रुके हुए काम आपके पूरे होंगे। धन लाभ के लिए किए गए प्रयास सफल होंगे। जीवन साथी से सहयोग मिलेगा। सेहत पर ध्यान देना होगा। शुभ रंग केसरिया। उपाय, किसी गरीब को आज फल का दान करें। बात करते हैं अब वृष राशि की। परिवार में सुख बढ़ेगा, मन की परेशानी दूर होगी। पैसा उधार लेकर काम करने से बचें। शत्रुओं पर विजय मिलेगी। सेहत आपकी ठीक रहेगी। शुभ रंग क्रीम। उपाय, किसी गरीब को आटे का दान करें। मिथुन राशि। मिथुन राशि वाले पूरे उत्साह से आज काम करेंगे। धन लाभ का योग आपके लिए बन रहा है। आपकी योजनाएं सफल होंगी। शिक्षा के क्षेत्र में सफलता मिलेगी। वाणी का प्रयोग बहुत संभल कर आज करें। शुभ रंग हल्का हरा। उपाय, किसी गरीब को चावल का दान करें।
कर्क राशि। कर्क राशि वालों की मन की चिंता दूर होगी, परिवार में सुख शांति बढ़ेगी, यात्रा से लाभ के योग आपके लिए बन रहे हैं। किसी भी काम में जल्दबाजी से बचना होगा, अपने खर्चों को कंट्रोल में रखना होगा। शुभ रंग सफेद। उपाय, पक्षियों को दाना खिलाएं। अब वक्त हो गया है सवाल लेने का। यदि आपके मन में भी सवाल हो तो आप भी पूछ सकते हैं। उसके लिए आप अपनी बर्थ डिटेल, जन्म की तारीख, जन्म स्थान, जन्म समय लिखिए और सवाल लिखकर कमेंट में छोड़ दीजिए। वहां से हम आपके सवाल उठाएंगे और आगे आने वाले कार्यक्रम में शामिल करेंगे। जब आप सवाल लिखें तो पूरी बर्थ डिटेल उसके साथ अवश्य लिखिएगा ताकि आपकी कुंडली बना करके आपके सवालों का जवाब दिया जा सके। अभी जिनका सवाल ले रहे हैं उनका नाम है दीप्ति। दीप्ति जी आपका सवाल ले रहे हैं, ध्यान से सुनिएगा। दीप्ति जी की डेट ऑफ बर्थ है 11 अप्रैल उन्नीस सौ संतानवे, सुबह आठ बजकर पचास मिनट, मुंबई का जन्म है। इनका सवाल यह है कि इनकी मैरिज कब होगी। दीप्ति जी, जो आपने बर्थ डिटेल बताई है उस आधार पर आपकी कुंडली तैयार है। आपकी वृष लग्न की कुंडली है और वृष राशि है। आपका जन्म रोहिणी नक्षत्र के द्वितीय चरण में हुआ है। इस समय आपकी राहु की महादशा चल रही है जो जनवरी 2010 से शुरू हुई है और ये जनवरी 2028 तक चलेगी। और राहु की महादशा में शुक्र की अंतर्दशा चल रही है जो जुलाई 2021 से शुरू हुई है और ये जुलाई 2024 तक चलेगी। देखिए, आपकी कुंडली आपके सामने है। जहां ये दो नंबर लिखा हुआ है ये है वृष लग्न और वृष लग्न का स्वामी शुक्र उनतीस डिग्री का अस्त होकर के ग्यारहवें घर में बैठा है, सूर्य, शनि और केतु के साथ। मैरिज के लिए देखते हैं आठवां घर, सातवां घर। सातवें घर में आठ नंबर लिखा हुआ है यानी वृश्चिक राशि है और जो सातवें घर का स्वामी है वो है मंगल और मंगल चौथे घर में बैठा है 24 डिग्री का वक्री होकर के। आपकी कुंडली के हिसाब से आपकी मैरिज का समय शुरू होगा जुलाई 2024 से। जुलाई 2024 से जून 2025 के बीच में शादी का अच्छा योग है, इसमें आपकी शादी हो जाएगी। उपाय क्या करना है, उपाय नोट करिए। पहला उपाय, प्रतिदिन दुर्गा चालीसा का पाठ करें।
दूसरा उपाय, मंगलवार के दिन हनुमान मंदिर में लाल रंग की मिठाई का भोग लगाकर गरीबों को प्रसाद बांटें। ये उपाय करते रहिए, भगवान की कृपा से बहुत जल्दी शादी होगी, अच्छी शादी होगी और जो बाधाएं आ रही हैं वो सब दूर हो जाएंगी। तो यदि आपके मन में भी सवाल हो तो जैसे दीप्ति जी ने पूछा, आप भी पूछ सकते हैं। कमेंट बॉक्स में अपनी बर्थ डिटेल लिखिए सवाल के साथ, वहां से हम उठाएंगे और आगे आने वाले कार्यक्रम में शामिल करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और अब बात सिंह राशि की। आप अपने खर्चों को कंट्रोल में रखें, कार्य क्षेत्र में सफलता मिलेगी, मित्रों की मदद से काम बनेंगे, लंबी दूरी की यात्रा का योग बन रहा है, सेहत पर ध्यान देना होगा। शुभ रंग मरून। उपाय, किसी गरीब को भोजन दान करें। कन्या राशि, करियर में सफलता मिलेगी, धन लाभ के लिए किए गए प्रयास सफल होंगे, आपका सम्मान और बढ़ेगा, कारोबार में उन्नति के अवसर मिलेंगे, जल्दबाजी में फैसला करने से बचें। शुभ रंग हरा। उपाय, किसी गरीब को फल का दान करें। तुला राशि, कार्यक्षेत्र में आपकी स्थिति बेहतर होगी, कहीं दूर से शुभ समाचार मिलेगा, धन लाभ के रास्ते खुलेंगे, लोगों से उलझने से बचें, लंबी दूरी की यात्रा ना करें। शुभ रंग गुलाबी। उपाय, गौ माता को रोटी खिलाएं। वृश्चिक राशि, वृश्चिक राशि वालों को भाग्य का साथ मिलेगा, रुके हुए काम पूरे होंगे, रिश्तेदारों से मुलाकात होगी, मन में नेगेटिव विचार ना बढ़ने दें, धार्मिक कार्यों में समय लगाना होगा। शुभ रंग लाल। उपाय, बच्चों को कॉपी पेन दान करें। अब वक्त हो गया है एक और सवाल लेने का। यदि आपके मन में सवाल हो तो आप भी पूछ सकते हैं। उसके लिए आप अपनी बर्थ डिटेल, जन्म की तारीख, जन्म स्थान, जन्म समय लिखिए और सवाल लिखकर कमेंट में छोड़ दीजिए। वहाँ से आपके सवाल उठाएंगे और आगे आने वाले कार्यक्रम में शामिल करेंगे। अभी जिनका सवाल ले रहे हैं उनका नाम है रवि पटेल। रवि पटेल जी आपका सवाल ले रहे हैं, ध्यान से सुनिएगा। इनकी डेट ऑफ बर्थ है 19 मई 1989, दोपहर तीन बजकर बीस मिनट सूरत का जन्म है। रवि पटेल जी का सवाल ये है कि बिजनेस ये करते हैं, बिजनेस में अच्छी सफलता कब मिलेगी? रवि जी, जो आपने बर्थ डिटेल बताई है उस आधार पर आपकी कुंडली तैयार है, आपके सामने है। आपकी कन्या लग्न की कुंडली है और तुला राशि है। आपका जन्म स्वाति नक्षत्र के चतुर्थ चरण में हुआ है। इस समय आपकी शनि की महादशा चल रही है जो मार्च 2006 से शुरू हुई है और मार्च 2025 तक चलेगी। और शनि की महादशा में बृहस्पति की अंतर्दशा चल रही है जो सितंबर 2022 से शुरू हुई है और मार्च 2025 तक चलेगी। आइए आपकी कुंडली आपको दिखाते हैं। देखिए, जहां ये छह नंबर लिखा हुआ है ये है कन्या लग्न, और कन्या लग्न का स्वामी बुध 11 डिग्री का अस्त है, वक्री है। सूर्य और बृहस्पति और शुक्र के साथ भाग्य स्थान में बैठा हुआ है। दसवें घर का, जहां से हम प्रोफेशन देखते हैं, बिजनेस देखते हैं, काम देखते हैं, वहां का स्वामी है बुध, यानी लग्नेश भी बुध है और दशमेश भी बुध है, और बुध भाग्य स्थान में बैठा हुआ है। आपकी कुंडली के हिसाब से अगले साल अप्रैल 2024 से बिजनेस में अच्छी ग्रोथ होना शुरू हो जाएगी। कुंडली आपकी अच्छी है। उपाय क्या करना है? एक सवा सात रत्ती का पन्ना बुधवार के दिन सोने की अंगूठी में सबसे छोटी उंगली में धारण कर लें। दूसरा उपाय, हर शुक्रवार के दिन सफेद रंग खीर बनाएं और खीर में मिश्री का प्रयोग करें चीनी की जगह, और भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी को भोग लगाकर गरीबों को प्रसाद बांटें। ये उपाय करना शुरू करिए, बहुत जल्दी आपका बिजनेस तेजी से आगे बढ़ने लगेगा, अच्छा लाभ होने लगेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और अब बात धनु राशि की। कार्यों के अच्छे नतीजे आपको मिलेंगे, मन में संतोष का भाव बढ़ेगा, करियर में उन्नति होगी, मित्रों की सलाह से काम करेंगे तो लाभ होगा, सेहत ठीक रहेगी। शुभ रंग हल्का पीला। उपाय, किसी गरीब को भोजन दान करें। मकर राशि, कोर्ट केस में सफलता मिलेगी, किसी से उलझने से बचना होगा, किसी को पैसा उधार ना दें, अपने मान सम्मान का ख्याल रखें। नए लोगों से आज मुलाकात होगी। शुभ रंग आसमानी। उपाय, किसी गरीब को हरे फल दान करें।
अब बारी आ गई कुंभ राशि की। पूरे प्लानिंग के साथ काम करने का दिन है। अपने हुनर को बढ़ाने का समय है। धन की प्राप्ति होगी। क्रिएटिव कार्यों में सफलता मिलेगी। नई नौकरी प्राप्ति के योग हैं। जो लोग जॉब के लिए प्रयास कर रहे हैं उन्हें सफलता मिलेगी। शुभ रंग हल्का नीला। उपाय, गौ माता को रोटी खिलाएं। अब बारी आ गई अगली राशि मीन राशि की। परिवार की समस्याएं हल होंगी। अचानक धन लाभ के योग बन रहे हैं। कोई अच्छी खबर मिलेगी। सेहत का ख्याल रखना होगा। रिश्तेदारों से बातचीत करते समय धैर्य रखें। किसी तरह का अनबन ना हो, झगड़ा ना हो। शुभ रंग बादामी। उपाय, किसी गरीब को भोजन दान करें। अब वक्त है आज के उपाय का। यदि मन में नेगेटिव विचार हावी हो तो ये उपाय करिए। सुबह स्नान करके अपने घर के मंदिर के अच्छे तरीके से सफाई करें। फिर वहां घी का दीपक जलाएं, भगवान गणेश की पूजा करें, आरती करें और वहीं बैठकर तुलसी की माला से ग्यारह माला गायत्री मंत्र का जाप करें। फिर प्रणाम करके अपने काम पर चले जाएं। आपके मन में जो नेगेटिव विचार हैं वो धीरे-धीरे करके दूर हो जाएंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। कल फिर होगी आपसे मुलाकात। आपका दिन बहुत शुभ हो। नमस्कार।